Hello friends, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our youtube channel ShikshaAlaya. तो आज हम बात करेंगे DSSSB की जनरल पेपर के लिए बुक्स के बारे में, क्योंकि काफ़ी बच्चों को क्वेरीज थी बुक्स के रिगार्डिंग कि वो कौन सी बुक करें, क्या करें, क्या ना करें। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं एक रेफरेंस दूंगी आपको, जो कि मैं अपने एक एक्सपीरियंस के हिसाब से बताऊंगी। और हो सकता है कोई चैनल आपको दूसरी बुक रेफर करे, कोई दूसरी करे, तो इसमें कोई दौरान ही है। बुक आप कोई भी पढ़िए, सभी बुक अच्छी होती हैं। बस बात ये रखिएगा, ध्यान ये रखिएगा कि जो भी बुक्स पढ़ते हैं आप, उनसे आपके एक कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हो, ठीक है। चाहे वो इंग्लिश की हो, हिंदी की हो, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, उससे आप एक की आपकी जो प्रिपरेशन है वो अच्छी खासी हो सके। अब बात करते हैं DSSB के जनरल पेपर की बुक्स के बारे में। तो देखिए, अगर DSSB का जनरल पेपर देखें तो नॉर्मली उसमें एक अच्छा खासा लेवल देखने को मिलता है, चाहे वो आपके रीजनिंग हो, चाहे आपका मैथ्स हो, चाहे आपका हिंदी इंग्लिश कोई भी सब्जेक्ट हो या जीके हो, ठीक है। तो ये सारा कुछ आपको अच्छा खासा देखने को मिलता है। तो अगर हम बात करें DSSB की जो ये जनरल पेपर की बुक्स आती हैं उनके बारे में, तो मेरे हिसाब से, मैं अपने एक्सपीरियंस पे बोल रही हूँ, हो सकता है ये आपका एक्सपीरियंस अलग हो, तो मुझे ऐसा लगता है कि एसएससी की बुक्स ज़्यादा बेटर होती हैं एज कंपैरिजन टू DSSB की बुक। जनरल पेपर की बात कर रही हूँ मैं, सब्जेक्ट कंसर्न की बात नहीं कर रही, तो आप ये याद रखिएगा, मैं यहाँ पर जनरल पेपर की बात कर रही हूँ। जनरल पेपर आपका चाहे वो कोई भी एग्जाम हो DSSB के थ्रू, अच्छा खासा देखने को मिलता है और अच्छा खासा लेवल और अच्छी खासी प्रिपरेशन उसमें चाहिए होती है, क्योंकि आपको उसमें क्वालिफाई करना ही होता है। विदाउट क्वालिफाई आप अपने सब्जेक्ट में चले जाते हैं, चाहे टीजीटी हो, पीजीटी हो या फिर पीआरटी हो, उनमें अगर आप चले जाते हो तो पीआर पीजीटी में तो थोड़ा इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता जनरल पेपर, लेकिन टीजीटी और पीजीटी, सॉरी टीजीटी और पीआरटी में बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है। क्यों? क्योंकि आपको इसमें क्वालिफाई करना होता है जनरल पेपर, ठीक है। तो अभी वन बाय वन हम डिस्कस कर लेते हैं एक एक बुक के बारे में। मैं ये अपने रेफरेंस के हिसाब से बता रही हूँ, आप अपने हिसाब से देखिएगा। आपके पास जो भी बुक्स अवेलेबल हैं आप उनसे भी पढ़ सकते हैं। बस जो मैंने आपसे बात कही कि आपको ध्यान देना है कॉन्सेप्ट क्लैरिटी पर।
देखिए, अगर हम बात करें रीजनिंग की, तो रीजनिंग में जो DSSB का लेवल है वो काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलता है। मैं अपनी बात करूं तो मैंने इन बुक्सों से प्रिपरेशन की थी, ठीक है। तो ये, ये तो मैंने दो, दो तीन पार्ट्स में ये बुक को डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो ये पैरामाउंट की मैंने कभी कोचिंग ली थी तो उसकी भी बुक्स थी मेरे पास, तो इन बुक्सों से मैंने प्रिपरेशन की थी रीजनिंग की। अब बात करते हैं हम इंग्लिश के बारे में, ठीक है। तो इंग्लिश के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए, इंग्लिश में मैंने ये पैरामाउंट की बुक से प्रिपरेशन की थी। अच्छी बुक है, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होती है, अच्छे से अगर आप करोगे तो मुझे नहीं लगता ग्रामर का कोई भी पोर्शन इसमें से छूट सकता है आपसे, ठीक है। और अगर वोकेबलरी के बारे में बात करें तो आप ये रेफर कर सकते हो। देखिए, इसके साइज पे मत जाइएगा, नॉर्मल सी बुक है, पढ़ सकते हो तो पढ़ो, वरना ज़रूरी भी नहीं है। वोकेबलरी आपको इसमें भी देखने को मिलती है। अब बात करें हम हिंदी के बारे में, तो हिंदी के बारे में बात करें तो आप अपने घर में कोई भी ग्रामर की बुक, वो व्याकरण की बुक आपको कोई भी मिले घर में, तो आप उससे प्रिपरेशन कर सकते हो व्याकरण की, और उसी से ही हिंदी की प्रिपरेशन कर सकते हो। मेरे पास ये दो बुक्स अवेलेबल थी तो मैंने इन दो को ही एक अच्छे से किया। जहाँ तक बात करूँ कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के बारे में तो ये बुक ज़्यादा अच्छी है। क्यों? क्योंकि ये बुक्स एक सिक्स्थ क्लास के लेवल की बुक है, यानी कि जो सिक्स्थ क्लास में डाउट होते हैं ना कि ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ, तो अच्छी खासी बुक है, अच्छी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आपकी इस बुक से हिंदी के लिए बनती है। अब बात करें मैथ्स के बारे में। भाई मैथ्स तो मैथ्स के लिए आप ये बुक रेफर कर सकते हो, आर एस अग्रवाल की क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बुक है ये, ठीक है। और एक ये बुक मेरे पास है मैथ्स की, जो कि पैरामाउंट कोचिंग की है। क्यों? क्योंकि भाई मेरे पास जो बुक्स अवेलेबल थी मैंने सिर्फ और सिर्फ उन्हीं से ही प्रिपरेशन की और उन्हीं को ही ध्यान में रखते हुए चीज़ें तैयार की। हाँ, ये चीज़ ज़रूर याद रखिएगा कि आप तैयारी सिलेबस के हिसाब से करें, ठीक है। ये नहीं कि आपके पास जो बुक है उसमें आपके सिलेबस में वो चीज़ है नहीं और आप उसे तैयार करने लग जाओ, ये नहीं। आपके पास जो बुक्स अवेलेबल हैं तो उन चीज़ों में आपको ये ज़रूर ध्यान देना है कि आपके सिलेबस क्या है, ठीक है। सिलेबस की वीडियो आज शाम तक या फिर कल आपको मिल जाएगी जनरल पेपर की, ठीक है। बाइलिंगुअल होगी, जिसमें कि मैं कोशिश करूंगी कि आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो सिलेबस को लेकर। तो मैथ्स के लिए आप ये दोनों बुक रेफर कर सकते हो।
अब बात करते हैं जीके के बारे में। तो देखिए मेरे पास बुक्स की कोई कमी नहीं होती कभी भी। हाँ, जीके के बारे में बात करें तो लूसेंट सबसे अच्छी, ठीक है, इससे अच्छा खासा जीके तैयार हो जाता है। ये दो मेरे पास, एक अरिहंत की है, दोनों ही अरिहंत की है, ये हिंदी में है और ये आपकी इंग्लिश में है, ठीक है। तो आपके पास जो भी बुक्स अवेलेबल हो उनसे तैयार कीजिए। भाई मैंने, मैंने एक भी बुक परचेज नहीं की थी जनरल पेपर के लिए, ठीक है। ये सारी बुक्स मेरे पास अवेलेबल हैं तो मैंने इन्हीं से ही तैयारी की, ताकि एक थोड़ा कॉन्सेप्ट क्लैरिटी पे भी काम किया और थोड़ा सिलेबस को ध्यान में रखते हुए चीज़ें की। अब यहाँ पर हमारा सारे सब्जेक्ट खत्म हो चुके हैं, मुझे पता भी नहीं चला। तो आपकी जी, जीए के लिए आपका ये, और हाँ जनरल अवेयरनेस के लिए आप कोई भी मैगजीन या फिर कोई भी न्यूज़पेपर या फिर ये चीज़ रेफर कर सकते हो जनरल अवेयरनेस के लिए। और जीके के लिए आप लूसेंट अरिहंत को, लूसेंट अच्छी ज़्यादा है एज कंपैरिजन टू अरिहंत, ठीक है। मेरे पास तो अवेलेबल थी तो मैंने पढ़ ली। यहाँ पर मैथ्स के लिए आपके पास यही हो गए, आर एस अग्रवाल और ये, ये पैरामाउंट वाली है, ठीक है। व्याकरण हिंदी के लिए और इंग्लिश के लिए आपके पास ये दो बुक्स हो गई, ठीक है। इंग्लिश के लिए आप कोई भी ग्रामर की बुक्स ले लीजिए जो कि अच्छी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आपकी कर सके। रीजनिंग के लिए मेरे पास ये सारी बुक्स हैं, ये एक नीचे गिर गई थी, हैं ये सारी हैं। तो यहाँ पर ये हमारी वीडियो ख़त्म होती है। और मैं आपसे एक चीज़ और कहना चाहूँगी, बुक अगर हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है कोई भी बुक परचेस करने की। आप थोड़ा सा सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने आप को ढालने की कोशिश कीजिए और उसके अकॉर्डिंग चीज़ों को ढूंढने की कोशिश कीजिए कि जितना हो सके अगर आप चीज़ें उस तरीके से देखेंगे तो मुझे जहाँ तक लगता है ये और नॉर्मल सी बुक्सें होती हैं जो कि हर घर में अवेलेबल होती ही हैं, क्योंकि हर घर में बच्चे किसी ना किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर ही रहे होते हैं। तो मेरा यही रेफरेंस है कि जो बुक्स आपके पास अवेलेबल हैं और ख़ासकर एसएससी की जो बुक्स अवेलेबल हैं वो अच्छा खासा लेवल देती हैं बुक्स का और अच्छी खासी तैयारी आपकी होती है, चाहे आप वो किसी भी एग्ज़ाम की कर रहे हो, DSSSB में चाहे आप पीआरटी, टी TGT, क्योंकि जनरल पेपर आपका सबका सेम ही आता है। तो यहाँ यह वीडियो हमारी ख़त्म होती है। अगर आपको इस video में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें, और अभी तक अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को प्रेस भी करें।
और आने वाली हर अपडेट आपके पास पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। और चलिए तो चलते हैं, मिलते हैं आपसे सिलेबस वाली वीडियो में। Thank you for watching my video.